कोहली भाई बस बहुत हो गई लॉयल्टी। लॉयल्टी होती है दिमाग वालों से, इनसे क्या लॉयल्टी जिन्हें ये ना पता हो कि तो जी बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि आरसीबी के लोगों में जो शेर है वो हमारे बीच नहीं रहा। दरअसल बात यह है कि वो आज मैच देखने आया था और उसने अनुज रावत की पूरी बैटिंग देख ली, तो उसने वापस जाके बिना किसी को बताए ईमेल पे अपनी रिटायरमेंट दे दी टीम को। और पर्दे के पीछे की बात बताता हूँ कि दरअसल बात यह है कि वो शेर है ही नहीं, क्योंकि इस सीजन बॉलिंग को देख के शेर ने आने से मना कर दिया था। वो बिल्ली ही है, बस वो विराट कोहली को देख के उसका सीना चौड़ा हो जाता है तो वो शेर लगता है, और जैसे ही विराट कोहली थोड़े इधर उधर हुए वो अपने असली रूप में आ जाता है। कोहली भाई बस बहुत हो गई लॉयल्टी। लॉयल्टी होती है दिमाग वालों से, इनसे क्या लॉयल्टी जिन्हें ये ना पता हो कि अगले साल मेगा ऑक्शन है तो पूरा लाइनअप वैसे भी रिलीज होगा। इन्होंने इसी सीजन सारे प्लेयर रिलीज कर दिए। सोशल मीडिया पीआर की बात कर लो तो वहाँ इनका कोई कंपटीशन ही नहीं, हर बच्चा आरसीबी का फैन। और ऑक्शन टेबल पे इनका दिमाग इतना भी नहीं चलता कि ढाई करोड़ रुपए बच गए तो एक स्पिनर भी ले लें। IPL ऑक्शन में ग्यारह करोड़ का अल्जारी जोसेफ खरीद के एक दूसरे को मेडल पहनाएंगे कि भाई क्या काम कर दिया हमने, ये तो हिस्ट्री हो गई, अब हमें जीतने से कोई नहीं रोक सकता, स्पिनर हमें चाहिए ही नहीं। अरे भाई साहब, आपने ये मेरा मास्टर स्ट्रोक नहीं देखा क्या? ये जो मैंने साइकोलॉजिकल गेम खेले हैं, 22 करोड़ पर्स में होने के बावजूद 20 करोड़ पैट कमिंस पे लगा दिए, और जबकि पूरी बॉलिंग यूनिट समर हॉलीडे पे भेजी हुई है। अब तो हमें स्पिनर की जरूरत ही नहीं। ये जो 2.85 करोड़ रुपए बच गए हैं, इन पैसों से अब हम बुलाएंगे एलन वोकर, और वो ज्यादा नहीं सिर्फ दो गाने गा दे, और वो दो गानों से ही ऐसा मैजिक कर देगा ना कि हमें स्पिनर की जरूरत ही नहीं पड़ेगी।
टूट गया मैं तो अब।
फैन बेस पे जी इनको बहुत प्राउड है, फैन बेस इन्हें लॉयल चाहिए, और जो मैनेजमेंट प्लेयर्स के साथ डिसलॉयल है, दुनिया की ऐसी कौन सी टीम होगी जो अपने हिस्ट्री के हाईएस्ट विकेट टेकर को रिलीज कर देगी और ऑक्शन में भी एक बार ट्राई नहीं करेगी उसे वापस लाने का। चहल के साथ जो इन्होंने किया उसको तो ये कभी भी जस्टिफाई नहीं कर पाएंगे। तो अब थोड़ी कर लेते हैं मैच की बात। आरसीबी वर्सेस एलएसजी, तो टॉस तो आरसीबी जीत गई, लेकिन हमें क्या पता था ये आखिरी चीज है जो आरसीबी इस मैच में जीतने वाली है। तो टॉस पे पता चलता है कि विजय कुमार इस मैच में नहीं खेल रहा। अरे वही जिसने पिछले मैच में अच्छी बॉलिंग करी थी, नहीं हिम्मत कैसे हुई उसकी, स्टार बनना चाहता है, ये हरकतें यहाँ नहीं चलेंगी, ऐसा आरसीबी मैनेजमेंट ने साफ बता दिया विजय कुमार को उसको बाहर बिठा के। और भाई उसको कोई Instagram पे मैसेज करके पूछ लेना कि भाई ठीक है ना, किसी तरह की कोई परेशानी तो नहीं है, इन लोगों ने ज्यादा तंग तो नहीं किया अच्छी परफॉर्मेंस करने के बाद बॉलिंग में।
क्या हुआ? गले को उधेड़ के नाक से बाहर निकाला, उसके बाद मेरी बत्ती गुल हो गई।
और एक तो फैंस को भी इनके बारे में इतना पता है ना जितना इनको खुद नहीं पता। मैच से पहले आरसीबी फैंस मुझे मैसेज कर रहे हैं कि भाई देख लेना कि रजत पाटीदार कम रन बनाए तो संभाल लेना। मैं कहा क्यों, मैं नंबर सिक्स पे बैटिंग करता हूँ कि मैं जाके संभाल लूंगा। इन्हें सिर्फ एक ही आदमी संभाल सकता है, वो है विराट कोहली। और अब बेचारे किंग कोहली भी तंग आ चुके हैं, क्योंकि पहले ये लग रहा था कि चलो बॉलिंग खराब है ना, बैटिंग तो बढ़िया है, बैटिंग में तो जी हम उड़ा देंगे। और अब बैटिंग परफॉर्मेंस देख लो, बैटिंग में इन सब ने विराट कोहली से सोशल डिस्टेंसिंग कर रखी है कि हम अलग हैं जी, हम बड़े स्टार हैं, हम अलग से दिखने चाहिए।
टूट गया मैं तो अब।
और आरसीबी फैन होके आपको जीवन का सत्य पता लगता है कि जीवन में आपको सब कुछ नहीं मिलता, आपको दो में से एक चीज चूज करनी पड़ती है कि आज बॉलिंग अच्छी कर दी तो जी बैटिंग का हॉलीडे, और चलो आखिरकार अलजारी की जगह टॉपली आया तो उससे तो अच्छी ही बॉलिंग करी है। और यश दयाल की बॉलिंग पे मैं आज कुछ बोल ही नहीं सकता क्योंकि उसने हमारी एक्सपेक्टेशन से 40 रन कम दिए। और जो केएल भाई के जल्दी आउट होने पे डीके भाई ने अपनी पैकिंग चालू कर दी थी कि बॉलिंग होने के बाद ड्रेसिंग रूम में जाके उन्होंने तो अपनी पैकिंग चालू कर दी थी कि फर्स्ट चाहे ना जाऊं लेकिन बैकअप के रूप में तो चला ही जाऊंगा। लेकिन बेचारे थक चुके हैं, हर मैच में इतना स्ट्रेस दे देती है ना आरसीबी डीके भाई को कि इस मैच में तो वो भी फेल हो गए कि भाई माफ करो मुझे, रहने दो जी, मुझे नहीं खेलना टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप।
मुझे कोई काम नहीं है, पूरे दिन भर उठ के सवेरे उठता हूँ।
और आज कोई क्विंटन डिकॉक को नहीं बोलेगा क्या कि स्लो इनिंग्स खेली है, कि पिछले मैच में जब विराट कोहली ने ऐसी इनिंग्स खेली थी तो लोग कह रहे कोहली ने हरवा दिया, स्लो इनिंग्स थी, कोहली की वजह से रन कम रह गए। रन कम रह गए, आज वही रन 28 रन ज्यादा थे। तुम ये मैजिक देखो कि आरसीबी की बॉलिंग के टाइम पिच फास्ट हो जाती है और आरसीबी की बैटिंग के टाइम पिच स्लो हो जाती है। नहीं विराट कोहली को छोड़ दो, क्योंकि डेब्यूटेंट खेल रहा था तो उसको तो विकेट देनी ही थी। नए लड़कों में कॉन्फिडेंस कैसे आएगा? सिद्धार्थ को नहीं देते तो मयंक यादव को देनी थी आज। और मयंक यादव, इस आदमी का लेवल ही अलग है भाई। भाई की सिर्फ शक्ल सूर्य कुमार यादव से नहीं मिलती, स्ट्राइक रेट भी मिलता है। मतलब जिस स्ट्राइक रेट से सूर्य भाई बैटिंग करते हैं उस स्पीड से मयंक भाई करते हैं बॉलिंग। आज भी लगभग 157 टच कर दिया था। और जब ब्रेट ली ने इनकी बॉलिंग देखी तो ब्रेट ली ने बताया कि अगर हाथ ऐसे की जगह ऐसा हो जाए तो मयंक की स्पीड 4 से 5 केपीएच और बढ़ सकती है। अभी तक सिर्फ 2 मैच खेले हैं और दोनों मैच में रिकॉर्ड्स की आंधी आ गई। आज एक और रिकॉर्ड बना दिया कि IPL हिस्ट्री में सबसे ज्यादा 155 की स्पीड से बॉल डालना, ये रिकॉर्ड है मयंक यादव के नाम। और मैं कह रहा हूँ रिकॉर्ड छोड़ो, तुम टैलेंट का अंदाजा इसी बात से लगा सकते हो कि ऑस्ट्रेलियन बैटर्स को आदमी पेस से बीट कर रहा है, और वो भी चिन्ना स्वामी में। कैमरन ग्रीन और मैक्सवेल दोनों ही बॉल खेलने में लेट हो गए, और ये दोनों ऑस्ट्रेलियन टीम के मेन प्लेयर्स हैं, कोई डोमेस्टिक प्लेयर्स भी नहीं है। तो ठीक है, अब ज्यादा तारीफ नहीं करता कि कहीं नजर ना लग जाए। और जी अनुज रावत से मुझे कोई सॉरी नहीं मांगनी, और मैंने जो सॉरी मांगी थी वो मैं लेता हूँ वापस। ना भाई मुझे नहीं मांगनी कोई सॉरी, क्योंकि सॉरी बनती है अनुज रावत की।
जो उसने आज ये इनिंग्स खेली है उसके लिए। और भाई देखो, सब्सक्राइब करो, क्योंकि आज तो मैं हजार प्लस सब्सक्राइबर डिजर्व करता हूँ। कि पहले तो मैंने इस मैच को बर्दाश्त किया और देखने के बाद भी इन्हें डिफेंड भी किया, क्योंकि तुमने कहा था, अरे Telegram पे जो मैंने तुमसे पूछा था कि विराट कोहली को डिफेंड करना है या नहीं, तुमने ही कहा था करना है, तो वो मैंने कर दिया है। तो अब जी सब्सक्राइब बनता है, और स्पेशली RCB फैंस तुम तो सब्सक्राइब जरूर कर देना और Telegram पे जरूर आना। वहां पे शाम को पूरी बातचीत होती है कि वीडियो में क्या करना है और क्या नहीं करना, और किस प्लेयर को डिफेंड करना है किसको नहीं करना, और इसके अलावा भी पूरे दिन मौज होती है। तो ठीक है, सब्सक्राइब करके Telegram पे पहुंच जाओ, वहीं बात करते हैं।